श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज दस्वे भाव में रहेंगे जी हाँ दस्वे भाव में चंद्रमा का होना आपके लिए अच्छा रहेगा ये दिन आपके लिए लाबकारी सिद्ध होगा दस्वा भाव हमारा कर्मक्षेत्र है ये भाव हमारे कामकाज के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है जिस वज़े से आप आपको इस समय में अपने कार्यक्षेत्र में मान प्रतिस्था मिलेगी। आपको इस समय में धनकमाने के नए रास्ते, नए जरिये मिल सकते है। जो लोग बिजनिस करते हैं उनके लिए ये समय काफी बढ़िया रहेगा। आप इस समय में खुलकर निवेश कर सकते हैं। मदद करेंगे आपका मन अपने काम में लगेगा अच्छे कामों की वज़े से आपको प्रचनसा भी मिल सकती है हाला कि इस समय में काम का प्रेशर आप पर ज्यादा रहेगा शरीर में थोड़ी सुस्ती भी कामों की वज़े से आ सकती है लेकिन दिन के अंत में आपके कामों का फल आपको अवश्य मिलेगा जो लोग नोकरी ढून रहे हैं उनके लिए समय शुब है प्रयास करें आपको अच्छी जावप मिल सकती है कारेक्षेत्र में चंद्रमा के होने का मतलब ही यही है कि कोई भी खाली नहीं रहेगा सब को काम मिलेगा कर्मों का फल इस समय में मिलता ही है दस्वे भाव में चंद्रमा 34 स्थान पर द्रिश्टी डाल रहे है इस वज़े से आपको सुखों की प्राप्ती भी होगी इस समय में आप भूमी या वहन ले सकते है आपके घर में साथ सजावट का या जरूरत का नया सामान भी इस समय में आ सकता है जो सामान काफी दिनों से लेने की आप सोच रहे थे वो आप इस दिन ले पाओगे इस समय में आपको आपकी माता का सुख भी मिलेगा इस समय में आपके ससुराल पक से भी आपको धन्नापुनी की संभावन रहेगी जो लोग राजनीती में हैं उन लोगों को इस समय में खास तोर पर फाइदा होने वाला है राजनीती के ख्षेतर में आपको नाम वपतिष्ठा मिलेगी धन की प्राप्ति भी होगी और राजनीती के ख्षेतर में आप सफल रहोगे अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहतरीन रहेगा पढ़ाई में पूरी तरह से मन लगेगा अपने फ्यूचर के बारे में फैसला लेने के लिए अपने फ्यूचर की प्लानिंग करने के लिए ये समय सही है इस समय में आपकी वानी में मिठास रहेगी लोग आप से प्रभावित होगे इस समय में आप प्रसन रहोगे, खुश रहोगे positive सोच से आगे बढ़ोगे इस समय में आपको पारिवारिक सुक्की प्राप्ती होगी परिवार के साथ खुश्या मनाने के लिए ये समय अच्छा रहेगा अगर स्वास्त की बात करें सेहत की बात करें तो स्वास्त से जुड़ी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में आने की संभाव न रहेगी लेकिन चिंता करने जेसी कोई बात नहीं रहेगी अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए योगा का सहारा लेना हमेशा ठीक रहता है लेकिन उसमें अपने सांस लेने और छोड़ने का वत उस पोस के मताबिक सही होना चाहिए जी हाँ अपनी सास लेना या छोड़ना काफी मायने रखता है ये दिन आपके लिए आर्थिक सिदी के हिसाब से भी काफी बढ़िया रहेगा विदिश से धनकामाने के मोके भी इस समय में आपको मिलेंगे कुल मिलाकर ये दिन बहुत अच्छा जाएगा बहुत अच्छा साभी दोने वाला है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुणली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर दे बता है तो कम महनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाएं घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलक और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़ को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आते हैं, कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते या चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल की जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देन बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकत वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथ ही दोस्तो हम हमेशा देखते हैं घर के उपर ज नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथी दोस् सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारत्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद